कुल ॹेल्लो कैप्रिकॉण वेल्टुम बएक तू मैं चैनल और आप देख रहे हैं डिबाइन टैरो दमल को आज की वीडियो में हम कैप्रिकॉण यानि की मखर राशी वालों के लिए सब्तमबर मन की रीडिंग करने वाले हैं कि सब्तमबर में समस्कार फाइनेंस उनकी प्रेंट से एक जन्रल पेडिक्शन है जितनी आपके साथ मैच करें उतनी रखिए बाखी जाने देजिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कैप्रिकॉन सी काड है सेप्तमबर मन्त में आपके फाइनेंस लव लाइफ और हेल्थ को लेके तो स्टार्टिंग करेंगे हम आपके फाइनेंस से आपके काड कहते हैं कि सेप्तमबर फर्स्ट वीक में आप अपने काम को अपनी जॉब अपने पैसे को लेके काफी निराश और टैंशन डिप्रेशन में नज़र आ सकते हैं आपके वर्क इन्वार्मेंट में प्रॉब्लम हो सकती है कि इतना खराब हो रहा है वो कि आप वहां काम नहीं कर पा रहे हैं कुछ लोग हैं जो आपके काम में रुकावट डाल सकते हैं आपके पीट पीछे आपके बॉस को आपके खिलाफ कर सकते हैं आपके प्रोजेक्ट जरूरत से ज़्यादा कमिया निकाल सकते हैं तो उस वज़े से आप tension में लग रहे हैं या अगर आपने कोई investment किया था तो वो आपको उतना profit नहीं दे रहा है या loss में जा रहे हैं आप या फिर आपने का अगर किसी को पैसा दिया था तो वो आपको वापस नहीं मिल रहा है किसी ने आपको ditch कर दिया है तो इस तरह की कुछ feeling September 1st week में आ रही है मुझे इस month में Capricorn आप swing करते हुए लग रहे हैं क्योंकि second week में फिर आप energetic हैं फिर आपका finance अच्छा हो रहा है बहतर हो रहा है आप मैंसे कुछ लोग share market में भी हो सकते हैं क्योंकि ऐसी swing करने की जो condition है वो वहीं पे आती है next night of pentacle का card है आप एक long term goal के लिए goal achieve करने के बारे में सोच सकते हैं कुछी जोगो आप plan out कर सकते हैं setting कर सकते हैं आप कुछी जोगी आप मैंसे कुछ लोग अपना business अगर करने की सोच रहे हैं तो इस month में आप तैयारी करेंगे कुछी जोगो आप systematic ढंक से इस month में ठीक करने के बारे में सोचेंगे आपके third week में second और third week में आप काफी energy में रहने वाले हैं Capricorn fourth week में फिर आपके energy swing करती हुई लग रही है कि job नहीं है या job से बाहर चले जाओ या ये जो काम है ये उतना अच्छा नहीं है ये उतना profit नहीं दे रहा है बहुत सारी चीजें हैं जो आपको एक उदासीन रविया पनाने पे मजबूर करती हैं हला कि आपको profit मिल रहा है आपके पास है आ रहा है पैसा पर फिर भी आप अपने काम से fourth week में आप थोड़े से निराश मुझे लग रहे हैं कि नहीं ये जो काम था जितनी आपने expectation रखी ती उतना आपको नहीं मिल रहा है आपका bottom of the deck जो है the moon है reverse में आपको पैसा देता है उसमें आपको clarity मिलेंगी चीजों को आप ठीक धंग से आगे बढ़ाएंगे ठीक धंग से उनको system में रखेंगे अपने काम में आप सही तरीके से मेहनत करेंगे तो आप आगे बढ़ेंगे तो ये reading आपके finance को लेके थी अब हम देखते हैं कि आपके love life कैसी रहने वाली है September में starting में ही king of winds की energy है आप अगर किसी व्यक्ति के साथ में है तो वो इनसान charming हो सकता है attractive हो सकता है ऐसा इनसान जिसको आपके अलावा बे और बहुत सारे लोग पसंद करें या वो लोगों को attract करता हो इस type के बंदे के साथ में आप हो सकते हैं यानि कि आप उसे control नहीं कर सकते और यह energy आपकी भी हो सकती है इसका मतलब यह नहीं है कि जो energy जिस बंदे की energy है वो इमानदर नहीं है नहीं, ऐसा नहीं होता है इमानदर है वो आपके साथ में अच्छा है लेकिन कंड्रोल नहीं कर सकते है अप अपने लाइफ के बहुत सारे पहलू है जिन में उसको सोतंतरता चाहिए वो फ्रीडम से जीना चाहता है आप किसी ऐसे पार्टनर के साथ में हो सकते है या ये आपकी खुद के एनरजी हो सकत ही है next strength का काड है बहुत हिम्मत से किसी काम में आगे जा रहे है या आप एक अच्छे कुपल है आपके साथ में अगर आपका कोई पियर है आप किसी के साथ मेरेड है या बहुत टाइम से आप रिलेशनशिप में है तो कि स्ट्रोंग बांडिंग है आपकी जो आपको आगे stability देगी अब आगे जा रहे हैं boldness के साथ आगे जा रहे हैं काफी हिम्मत की जरूरत होती है किसी को उसके नियमों के साथ उसकी शर्तों के साथ accept करने के लिए काफी हिम्मत की जरूरत है और वो आपके अंदर है abundance है इसमें is of pentacle है अगर आप मेंसे कुछ लोग single हैं तो एक new love की तरफ जा रहे हैं कोई अच्छा बेहतर इंसान आ रहा है life में जो आपके जीवन को खुशियों से भर देगा nine of cups है आगे बहुत ही अच्छा ये रिष्टा आपके लिए होगा अगर आप single हैं किसी relationship में जा रहे हैं तो इस रिष्टा बहुत अच्छा होगा आपके लिए आपके जो family life है और other relation है जो आपके family के वो भी अच्छे होंगे इस month में मुझे लग रहा है लेकिन आपको bottom of the deck जो है king of cups reverse में आया है तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप में से कुछ लोग किसी relationship के इंदजार में थे कि वो आपको commitment देगा अच्छा होगा तो शायद उसमें अभी नहीं होगा कुछ चीजे सही नहीं हो रही है यह उन लोगों के लिए है जो की एक नए relationship में जा रहे है या पहले से एक relationship में है merit couple जो है उनके लिए भी थोड़ा सा यह यह reading हर व्यक्ति के लिए थोड़ी थोड़ी differ कर सकती है कुछ चीजों में stuckness है उसको आपको clear करना है तो अगर आप उसको clear करते हैं तो आगे सब कुछ life में आपका अच्छा होगा दूसरा card जो है वो आपका 10 of pentacle का है तो matter आपके life में इतने serious नहीं है अगर आप बात चीज से कुछ चीजों को सुलजाएंगे या थोड़ा सा weight करेंगे तो आपको relationship में commitment मिलेगा और आपका relationship आगे growth करेगा तो आपकी health तो Capricorn अगर आपको कोई problem है तो आपको सलहा दी जाती है कि आप उन्हें natural तरीके से उसका treatment करें कुछ natural therapies केजिए हर चीज के लिए अगर कोई छोटी मोटी problem है आपको तो हर चीज के लिए आप doctor के पास नहीं जा सकते है अगर आप exercise करते है कुछ vitamin tablet या vitamin fruits में जो vitamin सोते है कुछ अपनी diet change करते है अच्छी बेहितर diet लेते है तो उससे आपको relief मिलेगा तो इस मन्त में problem तो कुछ नजर नहीं आ रही है आपके health में बस आपको पैंपर करते हुए मुझे नजर आ रहे है कि आप अपनी health पे focus करेंगे अच्छी diet लेंगे थोड़ी सी exercise करेंगे mental peaceness के लिए आप meditation भी कर सकते है meditation कुछ लोगों को समझ में नहीं आता है meditation क्या है तो meditation मुझे सबसे अच्छा meditation लगता है music सुनना जब आपका दिमाग शान्त हो अच्छा music सुनिए sad music मत सुनने बट जाना उससे आप sadness में चले जाएंगे अच्छा music सुनिए YouTube पे छोटे छोटे comedy clip मिलते हैं अच्छे comedy clip वो आप ले सकते हैं वो देख सकते हैं कुछ बहुत हलकी फुलकी फिल्मे होती हैं वो आप देख सकते हैं जो आपको relax फिल कराएं कहीं आप घुमने जा सकते हैं walk पे जा सकते हैं किसी अपने बंदे से आप मिलने जा सकते हैं जिससे आपको भी मिलके खुशी हो और दूसरे को भी खुशी हो ये एक pamper करने का खुद को तरीका होता है तो अगर आप इन सब चीजों को अपनाते हैं तो definitely आपकी life grow करेगी उसमें एक peaceness आएगी enjoyment आएगी, खुशी आएगी तो Capricorn ये reading थी आपके September मन्त के लिए I hope आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो please वीडियो को subscribe जरूर कीजिए और एक like भी कर दीजिए, बहुत मेहनत लगती है वीडियो मनाने में और जो Capricorn है मकराशी वाले हैं उनके साथ इस वीडियो को share भी कीजिए हम फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care, thank you so much